सीवनी जिले के जनपत पंचायद घंसोड की ग्राम पंचायद खेरी कला के सरपंच सचीव पर लगे ब्रश्टचार के आरोप को ग्रामिनों ने नीराधार बताते हुए आज तहसलदार कारेले में ग्यापन सौपा है इस विशाई में जनपत पंचायद सीओ मनीश बागरी ने कहा कि जांच के बाद ही कुछ कहा जा सकता है लगे हैं वो सही है यह जो बचाओं में लोग आये हैं उनके तर्क सही है यह सब जांच के बाद इस प्रश्ट होगा तो जांच के बाद में पूरी कारवाई से आप लोगों का अभी बरतमान कुछ दिन पहले चुना हुआ हुआ है उसमें हारी हुर कप्तियाशियों के दो जाए हैं अभी जो खबर चली तो उसका हम खंडन करते हैं और जो आरोप लगे हैं वो निराधार है येगर हम तो ये सासन प्रसासन से यही चाहते हैं येगर उनको शिकायद करनी तो वो पर्सनल करें ना कि समस्त ग्रामबाशियों के नाम से हाँ येगर समस्त ग्रामबाशियों उसमें सामिल है तो निस्पक्स जांच हो मामला ये है कि कुछ लोग चार-पांच लोगों ने ये शिकायद की है कि सिर्फ 5 सचीव दोारा किये गए जो कार है वो हुए नहीं जहां तक हमारी देखरेख में काम हुए है जो जो काम उन्होंने लिखुआया है प्रस्ताव में कि काम नहीं हुए है वो जमीनी हकिकत में का चुनाओ करना था तो चुनाओ के पहले हे जाच हो सकती थी लेकिन चुनाओ के पहले ह उन्हें इसी लिए जाच गवाँ में सांती का माहुल बना रहे, बस हम यहीं चाहेते हैं।